Hello friends, welcome to my YouTube channel Easiest Solution. Friends, इस वीडियो में आज हम देखेंगे व्हाट इज़ e-commerce, हम इस पर फिर देखेंगे types of e commerce and last में हम देखेंगे advantages and disadvantages of e commerce. So इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे भी टैप कर लीजिए। सो e-commerce का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। e-commerce का पूरा नाम क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। यानी जब बायर और सेलर, बायर मतलब जो ख़रीदने वाला है, जो कंज्यूमर है, और सेलर का मतलब जो बेचने वाला है, यानी जो व्यापारी है। तो बायर एंड सेलर जब एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू, Internet के थ्रू एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, यानी बाइंग एंड सेलिंग जो होती है वो किसके थ्रू होती है? Internet के थ्रू होती है। तो ऐसे व्यापार को हम क्या कहते हैं, ऐसे बिजनेस को हम क्या कहते हैं? e-commerce. यानी वहाँ पे जो बाइंग एंड सेलिंग हो रही है वो किसके थ्रू हो रही है? Internet के थ्रू हो रही है। जैसे हम अमेज़ॉन यूज़ करते हैं, फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट यूज़ करते हैं, तो हम उसमें सीधे सीधे सेलर से इंटरेक्ट नहीं करते हैं। यानी ये ऐसा नहीं है कि सेलर बैठा हुआ है और हमको प्रोडक्ट दिखा रहा है और हम पसंद कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। वहाँ पे लिस्ट ऑफ आइटम्स अपने आप आ जाते हैं और हम क्या करते हैं, उसमें से चूज़ करके प्रोडक्ट ऑर्डर कर देते हैं। तो हम क्या करते हैं, सिर्फ Internet का यूज़ कर रहे हैं, हमको कोई भी सेलर वहाँ पे दिखाई नहीं देता है। तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? e-commerce, यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का हम यूज़ करके, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का यूज़ करके, Internet का यूज़ करके हम क्या करते हैं, व्यापार करते हैं। और जो भी हमें ख़रीदना है, जो भी हमें बेचना है, वो हम Internet का यूज़ करके करते हैं। That's why it is called e commerce. It is commonly known as electronic marketing. इसको हम इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग के नाम से भी जानते हैं। It consist of buying and selling goods and services over an electronic system such as the internet. तो ये बेसिकली e-commerce क्या होता है? Buying and selling of goods using the internet, यानी Internet के थ्रू ख़रीदा ख़रीदना और बेचना Internet के थ्रू यहाँ पे होता है। जैसे आपने देखा होगा अमेज़न यूज़ करते हैं, फ्लिपकार्ट यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे ऐसा नहीं है कि हम सेलर से डायरेक्ट मिल रहे हैं या सेलर बैठा हुआ है हमसे डायरेक्ट बात कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। हम वेबसाइट के थ्रू बायर एंड हम तो बायर होते हैं और हम सेलर से वेबसाइट के थ्रू या किसी एप्लीकेशन के थ्रू, जैसे आप बहुत सारे ऐप डाउनलोड करते हैं, फ्लिपकार्ट का ऐप आता है, अमेज़न का ऐप आता है, तो जब हम किसी ऐप्स के थ्रू उनसे इंटरेक्ट करते हैं तो इसे हम क्या बोलते हैं? E commerce. E-commerce is the purchasing, selling and exchanging goods and services over computer network or internet through which transactions or terms of sale are performed electronically. तो यहाँ पे क्या है, पूरा पेमेंट जो है वो भी इलेक्ट्रॉनिकली होता है, यानी जितना भी काम है सब इलेक्ट्रॉनिकली होता है, Internet के थ्रू होता है।
तो मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। E commerce is simply the buying and selling of goods over the internet. Now दो सिमिलर टर्म्स आते हैं e commerce and e business, जिसमें काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन होता है, ऐसा लगता है दोनों एक ही चीज़ है, बट ऐसा नहीं है। E-commerce और ई बिजनेस में बहुत बड़ा डिफरेंस है। E-commerce में बेसिकली मैंने आपको क्या बताया कि बायर एंड सेलर Internet के थ्रू मीट करते हैं, यानी उन जो भी वो ख़रीदना है बेचना है वो किसके थ्रू होता है, Internet के थ्रू होता है। यानी बायर और सेलर के बीच का जो इंट्रैक्शन है वो थ्रू Internet होता है। बट यही अगर ई बिजनेस की बात करें तो ई बिजनेस में बायर एंड सेलर के बीच में तो Internet होता ही होता है, e-commerce तो उसमें इन्वॉल्व होता ही है ई बिजनेस में, साथ ही बिजनेस के जो एम्प्लॉयज़ हैं, सप्लायर्स हैं, वो भी Internet के थ्रू ही कनेक्टेड होते हैं। E-commerce में ज़रूरी, e-commerce में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इस एम्प्लॉयज़ जो कंपनी के हैं, जैसे अमेज़ॉन में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ काम करते होंगे, अमेज़ॉन के बहुत सारे सप्लायर्स होंगे, तो ज़रूरी नहीं है कि सप्लायर कनेक्ट, कनेक्ट ही हो ऑनलाइन या Internet के थ्रू। बट e-commerce में कितना ज़रूरी होता है कि हमारे जो कस्टमर्स हैं वो Internet के थ्रू कनेक्ट होने चाहिए। बट ई बिजनेस क्या कहता है कि जो हमारे कस्टमर है वो तो कनेक्ट हो ही ऑनलाइन, साथ में जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, हमारे सप्लायर्स हैं, यानी ओवरऑल कनेक्शन जो है हमारा वो कम्प्लीटली इलेक्ट्रॉनिकली होना चाहिए। We use the term e-business to refer primarily to the digital enablement of transaction and processes within a firm, यानी फर्म के अंदर involving information system under the control of firm. तो फर्म के अंदर का जितना भी सिस्टम है वो पूरा हम क्या कर देते हैं, इलेक्ट्रॉनिकली कर देते हैं। E-commerce include commercial transactions involving an exchange of value across organizational boundaries. तो e-commerce क्या करता है, ऑर्गेनाइजेशनल के बाहर, यानी जो हमारे कस्टमर हैं उनके थ्रू हमको Internet से कनेक्ट करता है। बट यही ई बिजनेस क्या करता है, बाहर और अंदर एवरीवेयर हमको क्या कर देता है, Internet के थ्रू जोड़ देता है या नेटवर्क के थ्रू जोड़ देता है। नाउ हम देखेंगे process of e commerce. E commerce का क्या प्रोसेस होता है, कैसे स्टेप बाय स्टेप वर्क करता है। सबसे पहले जो कस्टमर होता है हमारा, a consumer uses web browser to connect to the home page of merchants website on the internet. For example आपको कोई प्रोडक्ट ऑर्डर करना है ऑनलाइन, तो आप सबसे पहले क्या जाएंगे, आपके पास जो भी ब्राउज़र है, गूगल क्रोम है या आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ कर रहे हैं, उस पर आप जाएंगे, उसको ओपन करेंगे और फिर आप उस, उसका यूआरएल डालेंगे जो भी वेबसाइट है। मान लीजिए आपको फ्लिपकार्ट से कुछ ख़रीदना है तो आप फ्लिपकार्ट का जो यूआरएल है W W W dot Flipkart dot com वो आप वहाँ पे डालेंगे।
The consumer browses the catalogue of products featured on the site and selects item to purchase. The selected item are placed in the electronic equivalent of a shopping cart. तो आपके अकाउंट का जो भी शॉपिंग कार्ट होगा उसमें पहले तो जब आप वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आपके बहुत सारे एक लिस्ट ऑफ आइटम्स खुल के आ जाएगा। आपके पास सर्च बॉक्स भी रहता है जहाँ पे अगर कोई आपको आइटम परचेस करना है तो आप सर्च कर सकते हैं। तो आपको वैरायटीज़ ऑफ आइटम्स नीचे आ जाएंगे सर्च होके, और आपको जो भी ख़रीदना है आप उस पर जाके परचेस कर लेंगे, उस पर क्लिक करेंगे पहले आप, और क्लिक करने के बाद वो आपके कार्ट में, और फिर आप ऐड टू कार्ट जब करेंगे तो आपके कार्ट में ऐड हो जाएगा, यानी आपके कार्ट में शॉपिंग कार्ट में चला जाएगा। When the consumer is ready to complete the purchase of selected item, she provides a bill to and ship to address for purchase and delivery. तो आप क्या करेंगे उसके बाद अपना बिलिंग एड्रेस देंगे, शिपिंग एड्रेस देंगे, अपने कार्ड इन्फॉर्मेशन, जो भी पेमेंट वगैरह है वो पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर देंगे और आपका ऑर्डर क्या होगा, प्लेस हो जाएगा। अब हम देखेंगे types of e commerce. So first हमारा आता है B to B e commerce, means business to business e commerce. जैसा कि हमको नाम से पता लग रहा है कि ये एक बिजनेस दूसरे बिजनेस से इसमें ट्रांजैक्शन, मतलब कुछ भी प्रोडक्ट ख़रीदता है और उसको पेमेंट करता है through the use of internet. B to B e commerce is simply defined as e commerce between companies, यानी ये कंपनीज के बीच में ट्रांजैक्शन हो रहा है, यहाँ पे कोई इंडिविजुअल पर्सन इन्वॉल्व नहीं होता है। About 80% of e commerce is of this type. तो सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे ये देखने को मिलती है कि जो ये B to B e commerce है ये 80% एग्जिस्ट करता है। हमको नाम से ऐसा लगता है कि B to B e commerce काफ़ी कम होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। B to B e commerce 80% e commerce का पार्ट होता है। अब हम एग्जाम्पल्स देखते हैं इसके। In for example Intel selling micro processor to Dell. अब जैसे इंटेल है वो भी एक कंपनी है और डेल है वो भी एक कंपनी है, बट डेल क्या बनाती है, लैपटॉप्स बनाती है जिसमें उसे माइक्रो प्रोसेसर की ज़रूरत पड़ती है और वो किससे परचेस करती है, इंटेल से। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये B to B e commerce किस तरह से वर्क करता है। ये भी एक बिजनेस फर्म है और ये भी एक बिजनेस फर्म है, तो ये B to B e commerce ऐसे वर्क करता है। जैसे यहाँ पे देखिए Heinz selling ketchup to M C Donald's, तो यहाँ पे एक बिजनेस है ये और ये इसको एम सी डोनाल्ड्स को क्या कर रहे हैं, केचप सेल कर रहे हैं। तो B to B e commerce यहाँ पे भी हमको साफ-साफ दिखाई दे रहा है। कुछ इस तरह से B E B to B e commerce का डायग्राम बनता है। जैसे ये होल सेलर है तो ये जाएगा वेबसाइट पे। मान लीजिए हम, मैं होल सेलर हूँ और मुझे माल मंगवाना है, तो मैं क्या करूँगा, जहाँ से माल बन, मन, मंगवाना है मुझको, मैं उनकी वेबसाइट ओपन करूँगा, वहाँ पे ऑर्डर प्लेस करूँगा, ऑर्डर की प्रोसेसिंग होगी और फिर मुझे यहाँ पे माल डिलीवर हो जाएगा। माल डिलीवर होने के बाद मैं अपने कस्टमर को क्या करूँगा, सेल कर दूँगा। तो ये सिंपली इस तरह से इसका डायग्राम बनता है।
What is B to C e commerce? B to C यानी बिजनेस टू कस्टमर। अब यहाँ पे कस्टमर इन्वॉल्व हो गया, इंडिविजुअल पर्सन इन्वॉल्व हो गया। Business to customer e commerce और commerce between companies and consumers. यहाँ पे कंज्यूमर आ गया। जैसे अब यहाँ पे आप अमेजोन वाला एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे आप अमेजोन से कुछ मंगा रहे हैं तो ये कौन सा कहलाएगा e commerce? B to C. Amazon का एक बिजनेस है, वहाँ पे बहुत सारे बहुत सारे सेलर्स होते हैं और आप क्या हैं, एक कस्टमर हैं। तो ये हो गया B to C e commerce. Involves consumer gathering information, purchasing physical goods और receiving products over an electronic network. जैसे Dell selling me a laptop, जैसे मैंने डेल से एक लैपटॉप मंगाया तो ये क्या हो गया B to C e commerce, क्योंकि डेल क्या है, एक बिजनेस है और मैं क्या हूँ, एक कस्टमर हूँ। बी टू सी का आप ये डायग्राम देख सकते हैं, ये कंज्यूमर है, ये वेबसाइट ओपन करता है, जैसे आप अमेजोन ओपन करते हैं, वहाँ पे आप ऑर्डर प्लेस करते हैं, ऑर्डर प्रोसेसिंग होती है और फिर आपको जो प्रोडक्ट है वो डिलीवर हो जाता है। अब आप कहीं सेल नहीं करेंगे, आप अपने पास रख लेंगे। तो यहाँ पे और कोई नीचे बॉक्स नहीं बनाया मैंने। What is B to G e commerce? अब यहाँ पे देखने को देख रहे हैं बिजनेस टू गवर्नमेंट, यानी बिजनेस से गवर्नमेंट। यहाँ पे कस्टमर नहीं है, यहाँ पे बिजनेस एंड गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट होता है। फॉर एग्जांपल हमारे जो बिजनेसेस होते हैं उनको जीएसटी पे करना होता है, वेरियस टैक्सेस पे करने होते हैं, रिपोर्ट्स बनानी होती हैं, या कई बार जो गवर्नमेंट एजेंसीज होती हैं उनको कोई भी प्रोडक्ट बेचना होता है, तो तब यहाँ पे यूज़ होता है business to government. Business to government e commerce और B to G e commerce is generally defined as commerce between companies and the public sector. It refers to the use of internet and public procurement, licensing process and other government related operations. तो गवर्नमेंट जो होती है वो बिजनेस से गवर्नमेंट या बिजनेस को, जैसे मान लीजिए आपका कोई बिजनेस है, आपको टैक्स पे करना है, तो आप गवर्नमेंट की एक वेबसाइट होती है, आप उसको ओपन करेंगे और वहाँ पे जो भी उसका प्रोसीजर है उसको फॉलो करके आप टैक्स पे करेंगे। तो आप गवर्नमेंट से डायरेक्ट इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं, आप गवर्नमेंट की वेबसाइट को यूज़ करके टैक्स पे कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम बोलेंगे B to ji e commerce, यानी बिजनेस से गवर्नमेंट। नेक्स्ट इसका हम डायग्राम देख लेते हैं। ये हमारा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, ये जाता है वेबसाइट पे और वेबसाइट के थ्रू ये गवर्नमेंट से इंटरेक्ट करता है। जैसे टैक्स पे करना है या और भी वेरियस काम जो होते हैं वो हमारे, आपको लाइसेंस अपना इशू करवाना है तो अभी आप गवर्नमेंट की वेबसाइट ओपन करते हैं। What is C to C e commerce? C to C means customer to customer e commerce, customer से कस्टमर। तो यहाँ पे हमको बिजनेस तो दिख नहीं रहा है, अब हम प्रोडक्ट मंगाएंगे कहाँ से? तो कई बार ऐसा होता है हमें सेकेंड हैंड चीज़ें परचेस करनी होती हैं, तो हम O L X and Quikr जैसी वेबसाइट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे एक कस्टमर दूसरे कस्टमर को, क्योंकि यहाँ पे दोनों बंदे कस्टमर हैं, किसी का बिजनेस नहीं होता है यहाँ पे, यहाँ पे हर इंसान कस्टमर होता है ओ एल एक्स पे।
और वो अपने, जैसे मान लीजिए मैंने कोई मोबाइल ख़रीदा, अब वो पुराना हो गया और मैं उसको सेल करना चाहता हूँ, तो मैं उसको OLX पे डाल दूँगा और कोई दूसरा बंदा जिसे सेकेंड हैंड मोबाइल की ज़रूरत होगी या कम प्राइस में उसे सारे फीचर्स चाहिए होंगे, तो वो मेरा मोबाइल देख के अगर उसको पसंद आएगा तो वो मेरे, मुझसे कांटेक्ट करेगा और मैं उसे अपना मोबाइल सेल कर दूँगा। तो ये इस तरह से वर्क करता है। For example Mary buying an iPod from Tom on eBay, तो ईबे भी इसका एक एग्जाम्पल है। Me selling a car to my neighbour, मैंने अपने पड़ोसी को कार बेची through the use of any website. Direct बेच देंगे तो ecommerce नहीं रह जाएगा फिर ये। यहाँ पे हम वेबसाइट के थ्रू कनेक्ट होते हैं, Internet के थ्रू कनेक्ट होते हैं। नेक्स्ट है हमारा C to C e commerce. Sorry, ये C to C e commerce का डायग्राम अब हम देखते हैं। तो ये एक कस्टमर है, इसने वेबसाइट ओपन करी, यहाँ पे जो भी इसको प्रोडक्ट बेचना है वो उसने उसका डेटा सारा अपलोड कर दिया, पिक्स डाल दी। फॉर एग्जांपल आपको अपना मोबाइल सेल करना है तो आपने अपने मोबाइल की पिक्स डाल दी, उसके फीचर्स लिख दिए, कितना ओल्ड है, क्या क्या एसेसरीज उसकी आपके पास रखी हुई हैं, वो आपने सब डाल दिया डेटा। दूसरे कस्टमर ने भी वेबसाइट ओपन करी और उसने देखा कि ये डेटा आपका पड़ा हुआ है, उसे मोबाइल पसंद आया तो उसने आपसे कांटेक्ट किया कि ये मोबाइल मुझे बेच दो, तो आप उससे कांटेक्ट करके मोबाइल क्या कर लेंगे, रिसीव प्रोडक्ट कॉन्टैक्ट, यहाँ से वो क्या करेगा, पहले आपसे कांटेक्ट करेगा इस वेबसाइट के थ्रू, उसके बाद जब कांटेक्ट हो जाएगा, बात हो जाएगी, तो आप लोग मीटअप करके या कुरियर के थ्रू प्रोडक्ट को और मनी अपना ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर लेंगे, यानी प्रोडक्ट ले लेंगे और मनी जो होगा वो पेमेंट हो जाएगा उसका। नेक्स्ट है हमारा G to C e commerce, government to customer. This model is also a part of e governance. तो ये ई गवर्नेंस का एक पार्ट होता है। जैसे हमको अपने वेरियस काम करने होते हैं, जैसे हमको पैन कार्ड बनवाना होता है, आधार कार्ड बनवाना होता है, बहुत सी गवर्नमेंट स्कीम्स आती हैं, पेंशन स्कीम्स आती हैं या बेरोज़गारी भत्ता आता है, तो ये सब चीज़ों को एक्सेस करने के लिए हम क्या करते हैं, अब गवर्नमेंट ऐसा तो नहीं है डायरेक्ट आके आपसे इंटरेक्ट करेगी, तो उनका भी एक पोर्टल होता है, ऑनलाइन पोर्टल होता है, जहाँ पे हम जाते हैं, अपना रजिस्टर करवाते हैं, आधार कार्ड बनवाना है तो वो भी ऑनलाइन होगा, लाइसेंस बनवाना है वो भी ऑनलाइन होगा, तो ये सारे काम होते हैं ऑनलाइन। तो इसे गवर्नमेंट अपनी जो सर्विसेज प्रोवाइड करती है कस्टमर्स को या पब्लिक को थ्रू Internet, जैसे मैंने पेंशन का एग्जाम्पल दिया, तो इसे हम कहते हैं ई गवर्नेंस, और ये आता है G to C e commerce में। The government provide the following facility to the citizens through website, information of all government departments, different welfare schemes, different application forms to be used by the citizens. तो जित बहुत सारी एप्लीकेशन फॉर्म्स होते हैं वो भी हमको ऑनलाइन मिल जाते हैं। G to C e commerce कैसे काम करता है, गवर्नमेंट वेबसाइट के थ्रू कस्टमर से इंटरेक्ट करती है। तो आप इसका ऐसा डायग्राम बना सकते हैं, काफ़ी सिंपल डायग्राम है।
Now government to business. अब गवर्नमेंट बिजनेस से इंटरेक्ट करेगी through the use of website. तो आप ये ध्यान रखिएगा, जो पहले लिखा होता है वो बंदा वेबसाइट ओपन करता है इससे इंटरेक्ट करने के लिए, इससे बा, बात करने के लिए या इसकी किसी फैसिलिटी को यूज़ करने के लिए। तो अब गवर्नमेंट, पहले बिजनेस टू गवर्नमेंट था तो बिजनेस गवर्नमेंट से फैसिलिटीज़ ले रहा था, अब गवर्नमेंट टू बिजनेस है तो गवर्नमेंट बिजनेस से कॉन्टैक्ट करेगी। Government to business is a business model that refers to government providing services और information to business organisation. Government uses B2G model website to approach business organizations such as website to support auctions, tender and application submission functionalities. मान लीजिए गवर्नमेंट को कोई कहीं पे रोड कंस्ट्रक्शन करवाना है तो गवर्नमेंट ऐसे केस में क्या करेगी, बिजनेस से कांटेक्ट करेगी, जो गिट्टी के लिए कांटेक्ट करेगी, सीमेंट के लिए कांटेक्ट करेगी, लेबर के लिए। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, डिफरेंट बिजनेसेस से कांटेक्ट करेगी थ्रू their website. तो हम इसको बोलेंगे government to business e commerce. Government to business का आप देख सकते हैं, गवर्नमेंट है ये वेबसाइट पे जाके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से कांटेक्ट करती है, इंटरेक्ट करती है। advantages अब हम देखेंगे e-commerce की, क्योंकि e-commerce internet का यूज़ करके हम बिजनेस कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है इसके बहुत सारे advantages होते हैं। Faster buying selling procedure as well as easy to find products. तो यहाँ पे क्या है, फास्टर बाइंग प्रोसीजर है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि एक आदमी बैठा है, बहुत सारे कस्टमर लाइन में लगे हुए हैं, एक एक को वो दिखा रहा है। जैसे नॉर्मली हम लोग शॉप्स पे जाते हैं या कपड़े ख़रीदने जाते हैं ऑफलाइन, तो वो एक एक को, एक एक कस्टमर को पहले दिखाएंगे, फिर वो ख़रीद लेंगे, फिर दूसरे को दिखाएंगे। बट यहाँ पे क्या है, बहुत सारे कस्टमर एक साथ वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं और अपना जो भी प्रोडक्ट उन्हें लेना है वो ऑर्डर कर सकते हैं। Buying and selling twenty four into seven. तो ऐसा नहीं है कि आपको रात में बारह बजे शॉपिंग करनी है तो आप कर नहीं सकते, आप रात में बारह बजे भी इस पर शॉपिंग कर सकते हैं। तो e-commerce से हमको ये बहुत बड़ा एडवांटेज मिलता है। More reach to customers, there is no theoretical geographic limitations. तो यहाँ पे कस्टमर की रीच ऑल ओवर वर्ल्ड होती है। अब जैसे अमेज़ॉन है तो ऐसा नहीं है किसी गांव में अमेज़ॉन चलेगा नहीं। हाँ, वो अलग बात है कि वो डिलीवरी फैसिलिटी वहाँ पे है कि नहीं है, बट कस्टमर वहाँ पे ऑनलाइन एक्सेस कर सकता है और ऑर्डर भी कर सकता है। तो यहाँ पे कोई ज्योग्राफिक लिमिटेड लोकेशन नहीं है, बट ये ज़रूरी है कि आपके पास Internet कनेक्शन होना चाहिए। अगर आपके पास Internet कनेक्शन है तो आप आराम से बिज़नेस को एक्सेस कर सकते, वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं और आप जो भी प्रोडक्ट है उसकी शॉपिंग कर सकते हैं आप। Low operational cost and better quality of services. इसमें ऑपरेशनल कॉस्ट लो होती है क्योंकि Internet के थ्रू सारे कस्टमर जुड़े होते हैं, जहाँ पे ज़्यादा पैसा खर्च नहीं होता है। बट यही अगर ऑफलाइन होता है तो वहाँ पे हमें बंदे बैठाने पड़ते हैं जो कस्टमर को, एक एक कस्टमर को डील करें।
तो इसीलिए हम इसमें ऑपरेशनल कॉस्ट काफ़ी लो होती है क्योंकि ज़्यादा खर्चा आता नहीं है, बस हमको Internet मेंटेन, अपना जो सर्वर है उसको मेंटेन करना पड़ता है, उसका जो खर्चा आता है वही आता है बस। तो इसीलिए हम क्वालिटी ऑफ सर्विसेज को प्रोवाइड कर पाते हैं। No need of physical company setups, तो इसमें ज़रूरी नहीं है हम कोई फिजिकल कंपनी सेटअप करें, हम अपना गोदाम भी खाली बना सकते हैं कि बस गोदाम बना लिया और जो भी ऑर्डर आ रहे हैं उनको हम भिजवा रहे हैं, क्योंकि कस्टमर डायरेक्ट हमारे पास आ नहीं रहा है, इसीलिए हमें कोई अपना मेंटेनेंस करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है इसमें। Easy to start and manage a business, इसमें भी बहुत ही ईजी टू स्टार्ट होता है क्योंकि आपको सिर्फ एक वेबसाइट चाहिए होती है बिजनेस करने के लिए। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत अच्छा स्पेस चाहिए होगा, बहुत डेकोरेट करवाना पड़ेगा, क्योंकि आप ऑनलाइन इसको कर रहे हैं, इसलिए आपको बस छोटी सी स्पेस चाहिए सामान वगैरह रखने के लिए और बहुत ही ईजिली इसको हम स्टार्ट कर सकते हैं। Customers can easily select products from different providers without moving around physically. तो इसमें ये बहुत अच्छी बात होती है कि अब आपको कैलकाटा से कैलकाटा का कोई सेलर है, एक सेलर जो है लखनऊ का है, तो हम दोनों से प्रोडक्ट ख़रीद सकते हैं अलग-अलग एट द सेम टाइम. तो ऐसा नहीं है कि पहले मैं लखनऊ जाना पड़ेगा फिर हमको कैलकाटा जाना पड़ेगा, हमको कहीं जाना नहीं पड़ेगा, हम बैठे-बैठे ऑल ओवर इंडिया या ऑल ओवर वर्ल्ड सेलर्स से प्रोडक्ट मंगा सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। हर चीज़ के एडवांटेजेस होते हैं तो डिसएडवांटेजेस भी होते हैं, ठीक उसी तरह e-commerce के भी डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। For example, unable to examine products personally. अब आप इसमें प्रोडक्ट्स को पर्सनली नहीं देख सकते। मान लीजिए कई बार ऐसे कंप्लेंट्स आती हैं कि कस्टमर का प्रोडक्ट उन्होंने मंगाया कुछ और था और मिल उनको कुछ और गया, तो ये चीज़ें इसमें हो जाती हैं क्योंकि ऑनलाइन हमको इतना समझ में नहीं आता कि ये है क्या। ऑनलाइन कई बार पिक्चर में कुछ और लगता है और एक्चुअल में वो कुछ और होता है। Not everyone is connected to the internet. ये भी एक बात होती है कि बहुत से लोग, जैसे गांव साइड में अभी भी हम देखते हैं कि Internet वहाँ पे नहीं है, वहाँ पे नेटवर्क्स इतने अच्छे नहीं हैं, तो उन लोगों को e-commerce का बेनिफिट नहीं मिल पाता है, तो एक इसका डिसएडवांटेज है। There is a possibility of credit card number theft. इसमें ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम होती है कि कई बार जैसे, जैसे अमेज़न और फ्लिपकार्ट की बात करी मैंने, तो ये तो बहुत ही ट्रस्टेड साइट्स हैं। बाकी कई नई नई जो साइट्स बनती हैं, बहुत से लोग उन पे अपना डेटा, जो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड का डेटा डाल देते हैं और उन कई बार उनके अकाउंट से पूरे पूरा अमाउंट उड़ जाता है, तो ये इसमें बहुत ही रिस्क रहता है। Mechanical failures can cause unpredictable effects on the total process. कई बार क्या होता है, जैसे Internet हमारा शट डाउन हो गया या इस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं, तो इसकी वजह से बिल्कुल हमारा e-commerce ठप भी हो जाता है। So friends, that's all for this video.